हेलो गाइस, मैं वर्ष और आ गया हूँ एक और नए वीडियो के साथ। और गाइस आज हमारे पास है भाई साहब हीरो की एक ऐसी स्कूटर जिसको कि आप जो है एंटॉर्क वगैरह हो गई और अपनी जो नॉर्मल जो एवेनिस वगैरह आती थी उससे कंपेयर कर सकते हो अब, जो कि है हीरो की जूम। ये भाई साहब गाड़ी जो है देखने में लिटरली काफ़ी अच्छी है और हीरो की तरफ से जो है एक स्पोर्टी वाला लुक दे करके आती है। ऊपर से मैस्ट्रो वगैरह जो थी उसमें स्पोर्टी लुक आता था, लेकिन इसमें जो और भी स्पोर्टी आ गई गाड़ी। और इस गाड़ी में जो आपको काफ़ी वाइट टायर्स मिल जाते हैं, देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। एच सिग्नेचर स्टाइल की जो है इसमें हेडलाइट मिल जाती है, टेल लाइट मिल जाती है, लुक वाइज काफ़ी अच्छी लगती है। पेंट क्वालिटी इस गाड़ी की काफ़ी ज़्यादा अच्छी मेरे को लगी है, जो कि मेरे को बताना था आपको। इसमें जो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे फीचर मिल जाते हैं। तो इस वीडियो में जो है इस गाड़ी की डिटेल वाली आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा हर चीज़ से, तो इस वीडियो में बने रहना, देखते रहना। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर लो। बाकी फ्रंट पे अपन आते हैं, इसमें आपको कुछ ऐसा हेडलाइट सेटअप मिल जाता है। यहाँ पे आपको कुछ नहीं मिलता, टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं, एक छोटा सा वाइजर देखने को मिल जाता है। बाकी जो है साइड मिरर्स वगैरह आपको कुछ ऐसे देखने को मिल जाते हैं, बार एंड वगैरह देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे जो है डुअल टोन टाइप या फिर ट्रिपल टोन आप बोल दो, इसमें हेडलाइट टाइप आपको ऐसी देखने को मिल जाती है, जो फ्रंट वाइजर है। यहाँ पे आप देखोगे इसके बॉडी पार्ट को तो यहाँ पे हीरो आपको लिखा हुआ मिल जाता है। और इसमें जो है शेप्स और कर्व्स वगैरह काफ़ी अच्छे डिजाइन किए गए हैं, जो कि मेरे को काफ़ी अच्छे लगे। यहाँ पे जो आपको डीआरएल कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है, पूरा ही आपको एलईडी वाला हेडलाइट सेटअप मिल जाता है, वो भी पूरा प्रोजेक्टर में। तो इस गाड़ी का जो है हेडलाइट थ्रो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसमें कॉर्नर बेंडिंग लाइट्स वगैरह देखने को मिल जाती है। जैसे आप गाड़ी टर्न करते हो, हल्का सा बेंड करते हो, तो अपने आप जो है लेफ्ट की हो चाहे राइट की हो, अगर आप लेफ्ट टर्न करोगे तो लेफ्ट साइड की चालू हो जाती है, राइट करोगे तो राइट की हो जाएगी चालू, जो कि काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा फीचर मेरे को लगा, जो कि अभी तक किसी गाड़ी में नहीं आया था, वो कार्स में आता था। ये चीज़ है। यहाँ पे आप देखोगे तो आपको टायर कुछ ऐसे देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट में आपको 90 बाय 90 12 सेक्शन के टायर देखने को मिल जाते हैं, डायमंड कट वाले एलॉय व्हील देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है इस सेगमेंट में। बाकी जो है आप साइड व्यू आप देखो गाड़ी को, जो आपको ऐसा देखने को मिल जाता है। प्राइस जो है इस गाड़ी की seventy two thousand three hundred and forty nine rupees से स्टार्ट हो जाती है एक्स शोरूम, और अप टू जो है एटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक जाती है। मीटर कंसोल आपको जैसा देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप देखो डैशबोर्ड एरिया क्या शानदार है। यहाँ पे आपको की होल प्लेसमेंट देखने को मिल जाता है। मीटर कंसोल मैं आपको इसका चालू करके दिखा देता हूँ। तो जैसे इसको चालू करता हूँ तो जैसे आपको ब्लू कलर की लाइट आपको ग्लो होती हुई दिख जाएगी। इस गाड़ी में आपको जो है पूरा आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हर चीज़ देखने को मिल जाती है, जिसमें कि आप जो हो गया अपना कॉल, मैसेज, अलर्ट वगैरह हर चीज़ देख सकते हो। यहाँ पे आप टाइम देख सकते हो, एवरेज देख सकते हो, रियल टाइम, और क्या बोलते हैं लो फ्यूल इंडिकेटर हो गया, स्पीड वगैरह यहीं पे देख सकते हो, ऑडोमीटर हो गया, ट्रिप मीटर हो गया, हर चीज़ आप देख सकते हो। मीटर की विजिबिलिटी मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लगी है, और ऊपर से जो मीटर की प्लेसमेंट है वो मेरे को काफ़ी सही लगी, ज़्यादा ऑड नहीं लगी, ना ज़्यादा आगे है ना ज़्यादा पीछे की तरफ है। छोटा सा वाइजर है तो यहाँ पे कुछ आपको ऐसा पॉपअप होते हुए दिख जाएगा। बाकी जो है रेड कलर का जो इसमें फाइबर लगाया गया है उसकी काफ़ी अच्छी आउटलाइन है। यहाँ पे आप देखो तो आपको काफ़ी अच्छे टेक्सचर मिल जाते हैं इसके, क्या बोलते हैं अपने डैशबोर्ड एरिया में। बटन्स की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सही लगी मेरे को, पास लाइट वगैरह इसी में जो इंक्लूड कर दिया गया, जो कि काफ़ी अच्छी, वरना इन गाड़ियों में पास लाइट नहीं आती थी, जो कि मेरी पहले से ही कंप्लेन थी। बाकी पास लाइट वगैरह हर चीज़ देखने को मिल जाती है। इस गाड़ी में आपको बार एंड देखने को मिल जाता है। ब्रेक जो हो गया, क्लच हो गया, काफ़ी लाइट लगा, ज़्यादा हैवी ऐसा फील नहीं होता है, वो चीज़ है। बाकी इस गाड़ी में आपको I three S technology देखने को मिल जाती है, जिससे कि आप अपना एक्स्ट्रा पेट्रोल वगैरह बचा सकते हो। किक वगैरह जो है आपको पीछे मिल जाती है, बाकी यहाँ सामने सेल्फ स्टार्ट वगैरह देखने को मिल जाता है। बाकी जो है काफ़ी अच्छे डिजाइन है इसका डैशबोर्ड एरिया। और यहाँ पे आप देखो तो आपको यूएसबी पोर्ट मिल जाता है। सामने की तरफ आपको दो ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप फ़ोन वगैरह चार्ज करना चाहो तो वहीं पे आप रख करके चार्ज कर सकते हो। और डायरेक्टली जो है इस गाड़ी में आपको फ़ोन वगैरह चार्ज करने की भी सुविधा मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी, काफ़ी प्रैक्टिकल चीज़ भी है। बाकी जो है ग्लव बॉक्स का साइज़ आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। और यहाँ पे जो डैशबोर्ड एरिया का जो प्लास्टिक वगैरह है वो मेरे को अच्छा लगा, इसमें मेरे को कोई भी इशू नहीं लगा। फुट पोजिशनिंग आपकी काफ़ी ज़्यादा बेटर होने वाली है। यहाँ पे जो है तो आपको पूरे टेक्सचर वाले मिल जाते हैं, जो कि इतनी जल्दी फेड नहीं होंगे ऐसा मेरे को लगता है। बाकी जो आपको फुट रेस्ट एरिया काफ़ी बड़ा मिल जाता है और काफ़ी वाइड मिल जाता है, तो आप आराम से बिल्कुल पैर रख सकते हो, या फिर कोई बैठता गाड़ी चलाता है तो आराम से पैर रख सकता है, कोई भी इशू नहीं होगा। ऐसा आपको छोटा छोटा नहीं लगेगा वो सब चीज़ें। स्किड प्लेट वगैरह जो है आपको इसमें भी कर्व्स देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही चीज़ है। बाकी जो है पैनल्स वगैरह आपको यहाँ से कुछ ऐसे देखने को मिल जाते हैं। सामने साइड में जो है आप यहाँ पर आप देखो सामान वगैरह भी टंगा सकते हो। फ्यूल इंजेक्शन की बैजिंग अलग से कर रखी है। बाकी जो है साइड पैनल से पूरा ही कनेक्टेड है फ्रंट वाला पैनल वगैरह भी। फुटरेस्ट की क्वालिटी मेरे को काफ़ी अच्छी लगी। फुटरेस्ट आप देखो काफ़ी बड़े साइज़ के हैं, छोटे छोटे ऐसे फील नहीं होते। बाकी जो है जूम वगैरह आपको पूरा ही थ्री में लिखा हुआ मिल जाता है। उसके नीचे एक्सटेक की बैजिंग कर रखी है, क्योंकि ये गाड़ी जो है ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हर चीज़ को सपोर्ट करती है और अपडेटेड वाला मॉडल है या फिर दम ही नया वाला वेरिएंट है ये गाड़ी का। यहाँ पे आप देखो तो साइलेंसर आपको काफ़ी बड़े साइज़ का देखने को मिल जाता है। इसका एग्जॉस्ट नोट भी मेरे को डिसेंट लगा है, थोड़ी और बेटर हो सकता है, लेकिन जो है एग्जॉस्ट नोट काफ़ी ज़्यादा सही है। यहाँ पे आप सीट देखोगे तो काफ़ी कंफर्टेबल है। सीट में जो है मेरे को कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं लगता है। और ग्रैबरल भाई साहब इसका देखो अलग ही डिज़ाइन है। ग्रैबरल जो है आपको यहाँ पे मिलता है, आप यहाँ से ग्रैब कर सकते हो। कोई भी बैठती है, कोई भी लेडी वगैरह बैठती है तो यहाँ पर ग्रैब कर सकती है। अलग से आपको उठे हुए ग्रैबरल नहीं मिलते हैं। एयर वेंट्स वगैरह जो है गाड़ी में काफ़ी वेल डिजाइंड है, टेल लाइट काफ़ी वेल डिजाइंड। और रियर में सबसे बड़ी बात भाई साहब 100 बाय 80 बाय 12 सेक्शन के टायर देखने को मिल जाते हैं। मतलब यार सही चीज़ है। 12 इंच के आगे भी अलॉय मिल जाते हैं, पीछे भी 12 इंच के ही अलॉय मिल जाते हैं, जो कि अभी तक लोग बोलते थे कि यार पीछे 10 इंच का दे देते, लेकिन जो है कंपनी ने सोचा और काफ़ी ज़्यादा सही चीज़ दे दी है। यहाँ पे आप टेल लाइट देखो तो काफ़ी ज़्यादा बेटर देखने को मिल जाती है। टेल लाइट तो भाई मेरा पर्सनल फेवरेट पार्ट है, काफ़ी ज़्यादा सही लगती है, काफ़ी यूनिक सी लगती है वो चीज़ है। टर्न इंडिकेटर पूरे हेलोजन में मिल जाते हैं, नंबर प्लेट टाइट भी हेलोजन में ही मिल जाती है। बाकी जो है मडगार्ड बिल्कुल नॉर्मल सा है। और इसमें जो है एक चीज़ और अच्छी है, नॉर्मल सा है ये सब तो है, लेकिन जो है इस गाड़ी में आपको मड फ्लैप वगैरह देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा आपको स्पोर्टी लुक दे देता है। बाकी जो है यहाँ पे आप देखो तो फाइबर वगैरह पूरा अच्छा अच्छी क्वालिटी का यूज़ किया गया है। पेंट जो है काफ़ी अच्छी क्वालिटी का मेरे को इस बार लगा है। जूम वगैरह यहाँ पे लिखा मिल जाता है। सीट वगैरह जो है आप यहाँ से ओपन कर सकते हो, मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। चाबी अपन को नॉर्मल निकालनी है यहाँ से, और सीधे जो है इसको मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। बूट वगैरह की अगर मैं बात करता हूँ तो बूट जो है इसका काफ़ी अच्छा है, उसमें ऊपर से लाइट भी लगी हुई मिल जाती है।
जैसे ही मैं ओपन करता हूँ तो सीट वगैरह आपको काफ़ी सही मिल जाती है, इसकी लेंथ वगैरह काफ़ी अच्छी है। ऊपर से एक चीज़ भाई साहब, ये देखो पेट्रोल आपको यहीं से भरवाने को मिलता है। और एक चीज़ और है, इसमें जो लाइट वगैरह फ्रिज <laughs> वाली देखने मिल जाती है, जो कि अपने नॉर्मली कन्वेंशनल फ्रिज में रहती है। ऊपर से इस गाड़ी में आपको पूरा फुल फेस हेलमेट रखने की जगह है यार, ये देखो, जो कि मेरे को काफ़ी ज़्यादा सही लगी। मतलब जो है इसमें स्टोरेज वगैरह काफ़ी आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। ऊपर से इस गाड़ी में जो है सीट वगैरह काफ़ी अच्छी ऐसे सीधी सीधी डिज़ाइन जा रहा है, ऐसे ऊबड़ खाबड़ टाइप की नहीं है, तो बैठने में कंफर्ट वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा। सस्पेंशन जो है इसका हल्का सा सॉफ्टर साइड पे है, तो आपकी राइड जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहेगी, ना ज़्यादा ऐसे स्टिफर साइड पे, ना ही ज़्यादा ही सॉफ्टर साइड पे, वो चीज़ है। इस गाड़ी में आपको 110.9 सीसी का इंजन मिल जाता है, जो कि 8.05 bhp की पावर और 8.70 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकाल करके देगा। ऊपर से इस गाड़ी में आपको किक देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी है। धीरे धीरे कंपनियां जो है अपनी किक वगैरह गाड़ी से निकालती आ रही है, लेकिन जो है इसमें आपको किक मिल जाती है। और यहाँ पे आप इंजन कंपार्टमेंट देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे आपको देखने को मिलेगा, काफ़ी ऐसे हैवी हैवी सा फील होता है देखने में, काफ़ी ज़्यादा सही भी लगता है। कंफर्ट इस गाड़ी में आपको काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। पिकअप एंड पावर इस गाड़ी का लाजवाब है, मतलब इस गाड़ी में जो है क्लेम किया है जीरो टू सिक्सटी जो है 9.35 सेकेंड्स पे जाती है, जो कि मेरे को ठीक लगा, काफ़ी ज़्यादा सही लगा। इंजन इस गाड़ी का रिलायबल होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, आ, लेकिन टाइमली आप सर्विस करवाते रहोगे तो रिलायबल है, वो चीज़ है। फीचर इस गाड़ी में आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है, पूरा ही आपको डिजिटल वाला मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है, हेडलाइट सेटअप पूरा ही आपको एलईडी वाला मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही है। हेडलाइट तो इस गाड़ी का काफ़ी अच्छा रहने वाला, Mileage जो है इस गाड़ी का बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है, जो कि नियरली अगर आप देखोगे 110 सीसी में आपको नियरली 50 के आसपास का बड़े आराम से दे देगी। ब्रेक्स इस गाड़ी काफ़ी अच्छे हैं, स्टेबल गाड़ी चलेगी रोड में। इस गाड़ी में आपको चार कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। गाड़ी जो है तीन वेरियंट में आएगी, आपको प्राइस वगैरह जो है मैंने डिस्क्लोज कर ही दिया, वो सब चीज़ें हैं। कैसी लगी आपको गाड़ी कमेंट में जरूर बताना। बाकी इस गाड़ी को ऐसे लेने का प्लान कर रहा था पहले जा करके देख लो, चला करके देख लो, फिर डिसाइड कर दो, आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। मिलता है अपना एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।